नमस्कार दोस्तों, मैं राम रायका। तो आज हम पढ़ेंगे रैंकिंग एंड ऑर्डर का पार्ट नंबर दो। तो इस पार्ट दो में कैसे क्वेश्चन होंगे उनकी बाद में मैं बात करूंगा, लेकिन पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो पहले उसको देखिए, उसके बाद में ही इस पार्ट पे बढ़िए, ताकि आपको क्वेश्चंस का लेवल, क्वेश्चंस के तरीके और उनको डील करने का, उनको अप्रोच करने के तरीके आप अच्छे से जान सकें। पार्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा था कि अगर एक व्यक्ति का दो दिशाओं से वैल्यू अगर दी गई है तो हम वहां पर टोटल वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर दो व्यक्ति अलग अलग दिए गए, उनकी अलग अलग वैल्यू है, तो वहां पर हमारा आंसर जो था वो सी एन डी था। इसके बारे में हमने बात करी थी। आज हम पढ़ेंगे कुछ और नए तरीके के क्वेश्चन, जिससे कि हम और बढ़िया लेवल के क्वेश्चन जो है उनको डील कर पाएंगे बहुत अच्छे से ही। तो कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे हम, तो हम स्टार्ट करते हैं हम। और आ, मैं बात करूं कि सबसे पहले आप जो पढ़ेंगे या हम जिस चीज़ के बारे में आज स्टडी करने वाले हैं, जो पहला टाइप जो रहेगा रैंकिंग एंड ऑर्डर के हिसाब से बात करें तो टाइप नंबर दो हो जाता है अपना। और विद्वान लोगों, इसके अंदर आपको क्या दिया जाएगा कि दो व्यक्ति हैं और आपस में अपने स्थान जो है वो परिवर्तित कर लेते हैं, इंटरचेंज कर लेते हैं। इसके बारे में एक कॉन्सेप्ट सीखते हैं पूरा, और मैं प्रॉपर आपके सामने क्वेश्चन रखता हूँ, थोड़ा सा शॉर्ट में रखूँगा ताकि आपको ईजिली समझ आ जाए। इसमें क्या है क्वेश्चन के अंदर, क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि एक व्यक्ति है जिसका नाम है आपका ए, और ए नाम का व्यक्ति जो है वो बाईं तरफ से यानी कि लेफ्ट हैंड की साइड से वो जो है वो आपका दस नंबर पे है। ठीक है जी, ए बाईं तरफ से दस नंबर पे है और एक व्यक्ति जो है वो दाईं तरफ से जो बैठता है वो पंद्रह नंबर पे बैठता है। ठीक है जी, इसके बाद में वो क्या करते हैं, दोनों आपस में स्थान जो है वो परिवर्तित कर लेते हैं, आपस में स्थान जो है वो परिवर्तित कर लेते हैं। और आपस में स्थान परिवर्तन के बाद, आपस में स्थान परिवर्तन के बाद आपका ए नाम का आदमी जो है वो लेफ्ट एंड से वो आपका बन जाता है सत्रह नंबर पर। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन में आपसे दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस टाइप में। कौन कौन से? एक तो आपसे सीधी सी बात है, मैंने पहले भी आपको बताया कि कुल संख्या पे पूरे टॉपिक में जोर रहेगा, तो एक तो पूछा जा सकता है कि उस पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या जो है वो कितनी है, और दूसरा आपसे क्या पूछा जा सकता है कि स्थान परिवर्तन के बाद, आफ्टर इंटरचेंज जो है, स्थान परिवर्तन के बाद बी नाम का जो व्यक्ति है उसकी दाईं तरफ से नई स्थिति जो है वो कौन सी हो जाएगी। स्थान परिवर्तन के बाद बी की दाईं तरफ से नई स्थिति। और अब इन दोनों तरीके के क्वेश्चन जो हमसे पूछे जाते हैं इनको बहुत बढ़िया तरीके से हम डील करने वाले हैं। विद्वान लोगों, अपना अगले पाँच सात मिनट जो है वो ध्यान बरकरार रखना, अदरवाइज ये वाला जो टाइप है वो आपके दिमाग से छूमंतर हो जाएगा। और इसको इतना बेसिक तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। हमने क्या पढ़ा है अब तक, हमने एक चीज़ पढ़ी है विद्वान लोगों कि अगर कुल संख्या निकालनी है तो एक ही व्यक्ति का दो साइड से स्थान चाहिए, हम उसको छोड़ेंगे नहीं, हम उसको पकड़ के रखेंगे ताकि हम ये वाला तरीका जो है वो भी कर पाएँ। इसमें दो तीन तरीके से इस तरीके के क्वेश्चन को कर सकते हो आप। देखिए विद्वान लोगों, अब जैसे कि अगर आपका ये क्वेश्चन है तो इसको किस तरीके से आप करोगे। ए आपका बाईं तरफ से दस नंबर है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका डायग्राम बना लेते हैं। तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन को सोल्व करने का मेथड फर्स्ट जो है वो आपका क्या हो सकता है कि एक तरीका जिससे, और मुझे लगता है कि आपको इसी तरीके से करना चाहिए क्योंकि हमने जो सीखा है पुराने वाले वीडियो में उसी को अप्लाई करेंगे हम यहाँ पर। ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे है, दस नंबर पे, और ए नाम का व्यक्ति जो है वो यहाँ पर बैठा हुआ है बाईं तरफ, मतलब लेफ्ट हैंड की तरफ से कितना, दस नंबर पे। और बी दाईं तरफ से जो है वो कितने नंबर पे बैठा हुआ है, बी नाम का व्यक्ति जो है वो दाईं तरफ से कितने नंबर पे बैठा हुआ है, पंद्रह नंबर पे। अब वो आपस में स्थान परिवर्तित कर लेते हैं। आपस में स्थान परिवर्तित करने का मतलब क्या हुआ कि ए नाम का व्यक्ति जो है वो कहाँ पर बैठ जाएगा, बी की जगह जाकर, और बी नाम का व्यक्ति जो है वो कहाँ पर बैठ जाएगा, ए की जगह जाकर। और स्थान परिवर्तन जब हो जाता है तो ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे हो जाता है, तो ए जो है वो यहाँ पे चला जाएगा, और ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे हो जाएगा, सत्रह नंबर पे। तो सबसे पहला काम है कि हमें निकालनी है कुल संख्या, उस पंक्ति में कुल लोग हैं वो कितने हैं। विद्वान लोगों, कुल संख्या निकालने के लिए एक ही व्यक्ति की दो साइड से वैल्यू चाहिए। क्या हमारे पास में आ चुकी है क्या? आप कंफ्यूजन में पड़ गए होंगे कि सर आ भी गई नहीं भी आ गई, थोड़ा सा सही नहीं लग रहा। वो देखो विद्वान लोगों, ए जो है वो बी की जगह जाकर बैठा तो कितने नंबर पे हुआ, सत्रह नंबर पे। मतलब ए बाईं तरफ से सत्रह नंबर हो गया ना, तो बाईं तरफ से तो वैल्यू पता पड़ गई, और बाई डिफॉल्ट हमें जो है दाईं तरफ से अपने आप पता पड़ गई। क्यों? क्योंकि बैठेगा किसकी जगह जाकर, ए बी की जगह जाकर तो, और बी जो है वो राइट हैंड से कितना था आपका, पंद्रह नंबर पे। तो अब ए भी कितने नंबर पे होगा, पंद्रह नंबर पे। तो एक ही व्यक्ति की दोनों साइड से स्थान आ गया ना, ए बाईं तरफ से कितना सत्रह और दाईं तरफ से कितना पंद्रह नंबर। ओवरऑल जब ये डायग्राम आप बनाएंगे तो जहां पर दो वैल्यू दिखाई दे, किस साइड दिख रही है आपको, इस साइड ही दिख रही है ना, बस और कुछ नहीं करना। इन दोनों को आप ऐड करो, सत्रह प्लस पंद्रह माइनस एक, सत्रह पंद्रह बत्तीस माइनस एक, आंसर कर कितना हो जाएगा आपका, इकतीस। एक तो इस तरीके से इसको किया जा सकता है। दूसरा तरीका अपना क्या है, मेथड सेकंड जो अगर मैं बात करूं तो इसके लिए आप जो है एक फॉर्मूला याद रख लो, आपको हमेशा काम आना है अगर आप फॉर्मूला रटना चाहते हैं या उसको रटना चाहते हैं। बाकी बेसिक कॉन्सेप्ट तो यही है आपका, आराम के साथ में हो जाएगा। तरीका क्या है टोटल निकालने का, ये कब अप्लाई करना है, जब दो व्यक्ति आपस में स्थान परिवर्तन कर लें। तो टोटल निकालने के लिए एक की नई स्थिति, एक की आपको नई स्थिति बतानी है, तो एक की नई स्थिति और दूसरे की पुरानी, और दूसरे व्यक्ति की आपको क्या करनी है, पुरानी, और दोनों में से क्या घटाना है, माइनस वन। ये आपका फॉर्मूला जो है वो रहेगा, एक की नई स्थिति प्लस दूसरे की पुरानी माइनस वन, ये आपके पास में रहेगा। और आपको मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको लिख देता हूं, यहां पर लास्ट में कितना है आपका, माइनस वन, ठीक है। तो एक की नई स्थिति की मैं बात करूं तो नई स्थिति कौन सी होगी, पहले तो ये समझ लो, नई स्थिति वो होगी जो स्थान परिवर्तन के बाद में लिखी जाएगी। ए बाईं तरफ से कितने स्थान पे हो जाता है, सत्रहवां, ठीक है। तो ये तो हो गया सत्रह, इसमें ऐड क्या करना है, दूसरे की पुरानी वैल्यू, ओल्ड पोजीशन। अगर हमने ए की लिख ली वैल्यू तो अब ए की दोबारा नहीं लिखोगे, अब हम किसकी लिखेंगे, बी की वैल्यू, क्योंकि ए तो हमने लिख लिया, अब ए की ये वाली वैल्यू कभी मत लिख देना दोबारा। अब बचा कौन है आपका, बी, और बी की दाईं तरफ से स्थिति आप लिख दो कितनी है वो, वो है आपकी पंद्रह माइनस एक हो जाएगा कितना आंसर, इकतीस। तो ओवरऑल आंसर तो आपका कितना आना है, थर्टी वन ही आना है, और यही अपना आंसर रहेगा। समझ में आ गई ये चीज़ कि एक की नई स्थिति प्लस दूसरे की पुरानी माइनस वन आपका आंसर आ जाएगा। ये तो आपके पास में तरीका हो गया कुल संख्या निकालने का। विद्वान लोगों, हमारे पास में दूसरा क्वेश्चन भी है। एक बार मैं इस वाला जो हमने सीखा है इसको मैं पूरी तरीके से मैं मिटा देता हूँ और इसके बाद में जो दूसरा क्वेश्चन है उसको हम डील करते हैं। स्थान परिवर्तन के बाद बी की दाईं तरफ से स्थिति है वो नई स्थिति वो आपको पूछी है। पहले मैं डायग्राम बनाता हूं आपका कि ए नाम का आदमी जो है वो बाईं तरफ से कितने नंबर पे था, दस नंबर पे, और बी नाम का आदमी दाईं तरफ से कितने नंबर पे था, पंद्रह नंबर पे। इंटरचेंज अगर करते हैं तो ए नाम का आदमी बाईं तरफ से कितने नंबर पे आपका हो जाता है, वो सत्रह नंबर पे हो जाता है। ये आपको दिया था। अब विद्वान लोगों, दूसरा ये वाला जो पार्ट है इसको करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा अलग लेके चलता हूं। जैसे कि मान लो ए यहां पर है और इनके बीच में आपके तीन लोग बैठे हुए हैं और यहां पर कौन बैठा हुआ है, बी।
अब मैं क्या करता हूं कि इस ए को कहता हूं कि भाई तू बी की जगह जाकर बैठ जा, तो ये भैया मेरा कहना मानेगा, है ना, और मेरा कहना आप भी मान लेना। अगर मैं आपको जो क्वेश्चन करवाऊं ना, बस वो कर लेना एग्जाम में, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा, है ना। एग्जामिनर हमसे पूछ के ही क्वेश्चन बनाएगा। तो ए नाम का आदमी जो है वो बी की जगह जाकर बैठता है, तो आप बताओ कितने आदमियों को पार करके जाएगा? तो तीन आदमियों को पार करके जाएगा। लेकिन भैया ये भी है कि बी किसकी जगह आ गया? ए की जगह आकर। तो ए की जगह आके बैठेगा तो ये कितने आदमियों को पार करेगा? ये भी तीन आदमियों को क्रॉस करके बैठेगा। मतलब ये कि ए में जितना परिवर्तन होगा उतना ही किस में होगा? बी के अंदर होगा। समझ में आई कहानी? तो इसका मतलब ये हुआ विद्वान लोगों कि हमें अगर नई स्थिति स्थान परिवर्तन के बाद निकालनी है तो हम क्या करेंगे? स्थान परिवर्तन के बाद नई स्थिति निकालने के लिए ए की वैल्यू पहले कितनी थी भाई साहब? ये थी दस नंबर, और बाद में कितनी हो गई लास्ट में स्थान परिवर्तन के बाद सत्रह नंबर। तो कितनी वैल्यू बढ़ी आपकी? प्लस सेवन। जितना परिवर्तन, जितना प्लस या माइनस पहले व्यक्ति की संख्या में हुआ है उतना ही प्लस या माइनस हम दूसरे व्यक्ति की संख्या में करेंगे। तो बी की वैल्यू आपकी कितनी दी गई है दाईं तरफ से? पंद्रह। पंद्रह में कितना ऐड करेंगे? सात। पंद्रह में सात ऐड कर दोगे, आंसर कितना हो जाएगा? बाईस। हमने ये सात क्यों ऐड किया? क्योंकि ए ने सात बढ़ाए, तो जितना ए बढ़ाएगा उतना ही कौन बढ़ाएगा? बी। अगर ए कम करेगा तो उतना ही बी में कम कर देंगे। ओवरऑल ये कहानी आपको आराम के साथ समझ आ गई होगी। अब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन करने तो बहुत ज़रूरी है ना। देखिए पहला क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि एक पंक्ति है और उसमें ए नाम का आदमी है और वो आपका बाईं साइड से कितने नंबर पे है? तेरहवें नंबर पे है। ए बाईं तरफ से तेरह नंबर है और बी दाईं तरफ से तेईसवें स्थान पे। आपस में इंटरचेंज करने के बाद ए बाईं से अठारहवें पे हो जाता है। कुल व्यक्तियों की संख्या आपको पूछी है। चलो डायग्राम बना लेते हैं। एक पंक्ति है, इसमें ए नाम का आदमी यहाँ पर ये कितने नंबर पे बैठा हुआ है? तेरह नंबर पे। और बी नाम का आदमी जो है वो राइट साइड से आपका कितने नंबर पे बैठा हुआ है? ट्वेंटी थ्री नंबर पे आपका बैठा हुआ है, बी दाएं से ट्वेंटी थ्री। यदि वे अपने स्थान आपस में परिवर्तित कर लेते हैं, मतलब ये हुआ कि ए जो है बी की जगह जाके बैठेगा, बी ए की जगह जाके बैठेगा, तो ए जो है वो बाईं तरफ से कितने नंबर पे हो जाता है? अठारह नंबर पे। बाईं तरफ से अठारह मतलब इसकी जगह जाके तो बैठेगा, और ये बाईं तरफ से कितने नंबर पे हो जाएगा? अठारह। मैंने क्या बताया, कुल व्यक्तियों की संख्या निकालनी है। कहाँ पर दो वैल्यू आपको दिखाई दे रही है भैया? अठारह और तेईस। इस साइड जो है हमें दो वैल्यू दिख रही है, इधर तो एक ही है। तो क्या करेंगे आप, इन दोनों को ऐड कर दो और माइनस वन कर दो, तो अठारह प्लस तेईस कितना हो जाएगा? इकतालीस माइनस एक, आंसर कितना हो जाएगा? चालीस। ये लो जी बात खत्म। या फिर अपने पास में क्या फॉर्मूला था, हमारे पास में फॉर्मूला था एक की नई स्थिति, ठीक है ना, एक की नई स्थिति, और इसके बाद में अपने को क्या करना है, दूसरे की अपने को पुरानी स्थिति जो है वो जोड़नी है, दूसरे की पुरानी ठीक है जी, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है और माइनस क्या कर देना है, वन। अगर आप ये भी करेंगे तो भी आपका आंसर जो है वो कितना आना है, चालीस। दोनों चीज़ें ध्यान में रखो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, क्वेश्चन वही है, एक पंक्ति में ए बाएं से तेरहवें, बी दाएं से तेईसवें स्थान पर, मतलब डायग्राम आपको वापस से बनाना पड़ेगा, लेकिन इतना कोई ज़रूरी है नहीं वैसे तो, बट फिर भी मैं आपको डायग्राम बना के समझा देता हूँ कि ए नाम का व्यक्ति जो है आपका, वो आपका कितने नंबर पे है, ए ये है, और बाएं से कितने नंबर पे बना हुआ है, तेरह नंबर पे, और बी नाम का आदमी जो है वो दाएं तरफ से कितने नंबर पे है, तेईस पे। इंटरचेंज कर लेते हैं तो ए जो है वो बाईं तरफ से कितने नंबर पे स्थान पे आ जाता है, अट्ठारह नंबर पे। और स्थान परिवर्तन के बाद में बी की दाईं तरफ से नई स्थिति, मैंने आपको बताया ना कि इसमें दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुल संख्या हमने निकाल ली, नई स्थिति अगर स्थान परिवर्तन के बाद पूछे तो हमें क्या करना है, जितना ए नाम का आदमी बढ़ाएगा उतना ही बी में बढ़ाएंगे। ए कितने नंबर पे था, तेरह पे, और बाद में कितने नंबर पे हो गया, अट्ठारह नंबर पे। भाई साहब इसने कितनी वैल्यू बढ़ा दी, पाँच वैल्यू अपनी बढ़ा दी। तो बी आपका कितने नंबर पे है, बी आपका तेईस नंबर पे है, तो तेईस में कितना बढ़ाओगे आप, पाँच। क्यों? क्योंकि जितना ए बढ़ाएगा उतना ही बी बढ़ाएगा, तो तेईस में पाँच ऐड कर दोगे तो आंसर कितना हो जाएगा, अट्ठाईस। और अट्ठाईस अगर होगा तो ऑप्शन डी को अपने को टिक लगा देना है और आराम के साथ में क्वेश्चन हो जाएगा। I hope ये समझ आ गया होगा। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं ताकि और चीज़ें अपनी क्लियर हो जाए। इसमें भी अपने पास में आदमी कौन है, ए और बी ही है, और अगर ए और बी नाम के आदमी है तो भी कोई अपने को दिक्कत है नहीं वैसे। तो क्या दिया गया है, ए नाम का व्यक्ति है, ये लीजिए ए नाम का व्यक्ति, और ये बाईं तरफ से आपका कितने नंबर पे है, बाईं तरफ से विद्वान लोगों ये आपका है दस नंबर पे। और बी नाम का व्यक्ति, बी नाम का व्यक्ति जो है वो दाईं तरफ से कितने नंबर पे है, नौवें स्थान पर। तो बी जो है वो दाईं तरफ से आपका नौवें स्थान पर है, कोई बात नहीं। इसके बाद में आपस में स्थान परिवर्तित कर लेते हैं, तो कर दें अपने का आपस में स्थान परिवर्तन, ये लो कर लिया। तो ए जो है वो बाईं तरफ से कितने स्थान पे, पंद्रहवें, बाईं मतलब इधर साइड से ए यहाँ पे बैठेगा और ये कितने नंबर पे आ जाएगा, पंद्रह नंबर पे। हमें पूछा है कि कुल व्यक्तियों की संख्या, कितना आसान है, क्या करेंगे विद्वान लोगों, मैंने क्या बताया, जहां पर दो दो वैल्यू दिख रही है, दो संख्या दिख रही है, उनको ऐड करके माइनस वन कर दो, ये तो रट ही लो चाहे आप, यहाँ पर दो दिख रहा है आपको, तो पंद्रह प्लस नौ माइनस एक, पंद्रह और नौ कितने हो गए, चौबीस में से एक घटाओगे, आंसर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। तो मुझे लगता है कि अगर इंटरचेंज से अगर रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया आपके एग्जाम में, आप उसको उड़ा दोगे, कहीं कोई दिक्कत है वो आपको आएगी ही नहीं, ठीक है ना विद्वान लोगों। तो अब हम बढ़ेंगे क्या नेक्स्ट टाइप की तरफ, नेक्स्ट अपने पैटर्न की तरफ की नए पैटर्न में क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। तो विद्वान लोगों बहुत समझने वाली बात है कि हमें कुल संख्या निकालना आ गया, ठीक है ना। और कई बार क्या होता है कि हमें क्या निकालना पड़ता है, मध्य की संख्या, ठीक है ना। और अगर विद्वान लोगों मध्य की संख्या अगर आपको निकालनी पड़े तो ये कैसे निकालेंगे और इसमें क्या-क्या वैल्यू आपको दी जाएगी, किन-किन मानों के बारे में बात होगी, इन सब के बारे में बात करेंगे। विद्वान लोगों एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर जब कभी भी आप ये वीडियोस देखेंगे, आप अपनी तैयारी को जब आप अंतिम रूप दे रहे होंगे, क्योंकि पहले आपको क्या करना होगा, पहले आपको कॉन्सेप्ट सीखने होंगे। दो तीन चीज़ें जो होती हैं वो एग्ज़ाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें पहला आपका आता है कि पहले आपको कॉन्सेप्ट सीखना होगा। जो मैं आपको बता रहा हूँ मध्य की संख्या कैसे निकालते हैं, ये कैसे निकालते हैं, एक बार इनको कॉपी में नोट डाउन करना है आपको बहुत अच्छे से। जब आप इसको कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे आपको समझ आ जाएगा क्वेश्चन ये इस तरीके से हुआ, आपने इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली। अब इसके बाद वाला जो आपका पार्ट बचता है वो बचता है स्पीड का। एग्जाम में अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं विद्वान लोगों, तो ध्यान रखिएगा नॉलेज के साथ साथ हमें ज्ञान की तो ज़रूरत है ही, ऑथेंटिक ज्ञान और कम समय में हमारे सवाल सोल्व हो जाएं ऐसा ज्ञान की ज़रूरत है हमें, ठीक है, और वो आपको यहाँ से प्रोवाइड किया जा रहा है, इसमें आप निश्चिंत रहें। लेकिन इसके साथ साथ आपको क्या ध्यान रखना है विद्वान लोगों कि आपको ये क्वेश्चन जो है, इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपको बार बार करने पड़ेंगे, है ना। एक ही क्वेश्चन आप जब आप बार बार करेंगे तो आपकी स्पीड जो है वो बहुत तेज़ हो जाएगी और क्वेश्चन को आप देखेंगे टिक करेंगे, देखेंगे टिक करेंगे, ऐसा आपको करना है। तो अब हम क्या पढ़ रहे हैं, मध्य की संख्या कैसे निकालते हैं, इसमें आपको क्या क्या दिया जाएगा। जैसे कि मैं आपको एक क्वेश्चन जो है वो लिख रहा हूं कि सबसे पहले एक पंक्ति है और इस पंक्ति में कुल लोग जो हैं, पंक्ति में कुल लोग जो हैं वो आपके कितने हैं, वो मैंने कहा कि इस पंक्ति में 50 लोग हैं और ए नाम का व्यक्ति जो है वो लेफ्ट साइड से यानी कि बाईं तरफ से 15वें स्थान पर जो है वो आपका बैठा हुआ है और बी नाम का आदमी जो है वो राइट साइड से यानी कि दाईं तरफ से आपका 20वें स्थान पर बैठा हुआ है। और आपको निकालना है मिड पर्सन यानी कि मध्य व्यक्तियों की संख्या किसके बीच में आपका ए और बी के बीच में जो है कितने लोग हैं वो बैठे हुए हैं, ए तथा बी के मध्य कितने व्यक्ति जो हैं वो बैठे हुए हैं। अब इसका सबसे पहले हमें क्या ध्यान में रखना है कि इसके पहले हमें सबसे डायग्राम बनाना पड़ेगा। थोड़ा सा क्वेश्चन आपको और ऊंचा कर देते हैं और, और आपके लिए जगह है वो रख देते हैं।
इसको बहुत आराम के साथ समझना विद्वान लोगों। मैं क्या कह रहा हूं कि मेरे पास में एक ऐसी रो है, ऐसे टोटल, और इसमें टोटल यहां से लेकर यहां तक आपके जो टोटल लोग हैं वो कितने बैठे हुए हैं, 50 लोग हैं वो आपके हैं। और ए नाम का आदमी बाईं तरफ से कितने नंबर पे है, 15 नंबर पे है, 15 नंबर पे। बायां कौन सा होता है आपका बायां, क्वेश्चन का बायां मैंने आपको बार बार बताया वो एक ही होता है। तो अपने को क्या करना है कि ए बाईं तरफ से 15 नंबर, मतलब इस साइड से ए नाम का व्यक्ति जो है वो यहाँ पर बैठा हुआ है और ये बाईं तरफ से आपका कितने नंबर पे है, 15 पे। और दूसरी ओर बी नाम का आदमी दाईं तरफ से 20वें नंबर पे है और बी नाम का आदमी जो है वो इस साइड से कितने नंबर पे है, 20वें नंबर पे। हमें पूछा है कि ए और बी के मध्य कितने लोग बैठे हुए हैं, तो हमें ये वाली एक्स वाली वैल्यू जो है वो फाइंड आउट करनी है। अब एक बहुत बेसिक सी अप्रोच मैं आपको बता रहा हूँ कि मान लो ये पेन है आपका और इस पेन में ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो कितने लोग हैं, 50 लोग। इस पेन के ऊपर 50 लोग नहीं आएंगे, बट मान लीजिए कि ऐसे 50 लोग हैं वो आपके बैठे हुए हैं। और इसके अंदर अगर आप देखें ये वाला टुकड़ा कितने लोगों का है, 20 लोगों का। तो मान लीजिए कि इस साइड कितने हैं, 20 लोग, और इस साइड कितने हो गए, 15। 20 और 15 कितने हो गए, 35। टोटल कितने आपके, 50, बच गए कितने, 15। तो 15 यहीं तो बैठेंगे, तभी तो मिलकर आपके कितने बनेंगे, 50। लेकिन सर हमें तो फॉर्मूला बता दो, बात खत्म करो, इतना हम बेसिक अप्रोच नहीं लगाएंगे, हम तो कैलकुलेशन आंखों से उड़ा देंगे। तो आंखों से उड़ाने के लिए जब कभी भी आपको मध्य की संख्या अगर आपको निकालनी है विद्वान लोगों, तो ध्यान रखना, अगर मध्य की संख्या अगर आपको निकालनी है तो देखो हम क्या करेंगे, जो हमें कुल दिया गया है, ठीक है ना, कुल व्यक्तियों की जो संख्या दी गई है उसमें से आपको जो बायां और दायां दिया गया है ये दो व्यक्ति होंगे, ध्यान रखना, ए अलग होगा बी अलग होगा। क्यों? क्योंकि मध्य में तो दो व्यक्तियों की बैठ सकते हैं ना, कम से कम दो आदमी तो चाहिए भाई। और बायां प्लस दायां जो है वो ऐड कर देना है, दो साइड ऐड कर देनी है और उसको कुल में से घटा देना है, आंसर आ जाएगा। तो विद्वान लोगों टोटल वैल्यू आपकी कितनी है, 50 है, माइनस बाईं तरफ से वैल्यू ए की कितनी थी आपकी 15, और दाईं तरफ से वैल्यू जो है वो कितनी थी बी की, 20, 20 और 15 35। तो 50 में से अगर आप 35 ऐड घटा देंगे तो आंसर कितना हो जाएगा, 15, और यही अपना आंसर है वो हो जाएगा। तो ये चीज़ तो आपको समझ आ गई। लेकिन विद्वान लोगों इसी के साथ साथ मैं आपको इस मध्य की संख्या निकालने का दूसरा जो तरीका और दूसरे तरीके के क्वेश्चन वो मैं आपको समझाऊंगा। वो उसमें क्या होगा कि उसमें थोड़ा सा लोचा करेगा क्वेश्चन वाला, भाई कितना भी लोचा कर दे इस क्लास से अपना जो है वो बाहर नहीं जाएगा। मध्य की संख्या निकालनी है, कोई बात नहीं, इनको देखो गायब करते हैं सभी को, ये लो जी गायब हो गया। अब देखिए क्वेश्चन मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं। क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि कुल लोग जो है मेरे पास में, कुल लोग जो है वो आपके मेरे पास में बीस ही है, ठीक है। और ए नाम का व्यक्ति जो है वो बाईं तरफ से दसवें स्थान पर है और बी नाम का आदमी जो है विद्वान लोगों वो दाईं तरफ से वो आपका बीसवें स्थान पर है। और अब मैं ये कह रहा हूं आपको कि मध्य में व्यक्ति निकालने हैं ए तथा बी के, ये कितने होंगे ये अब आपसे पूछा है। तो क्वेश्चन तो अब आपको समझ आ ही गया होगा। कुल लोग आपके पास में कितने हैं, बीस। अरे अगर मैं इसको फॉर्मूले में लिखूं तो फॉर्मूला अपना क्या था कि सर जब कभी भी अगर कुल व्यक्तियों की संख्या दी गई हो और मध्य की संख्या अगर आपको निकालनी हो, मिड पर्सन अगर आपको निकालने हो, तो हम क्या करेंगे, कुल माइनस आपका कितना करेंगे, बायां प्लस दायां है वो कर देंगे, लेफ्ट प्लस राइट है वो कर देंगे, तो इसके साथ साथ हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन कुल व्यक्ति कितने हैं आपके बीस, माइनस लेफ्ट प्लस राइट, तो लेफ्ट से वैल्यू कितनी है, बाईं तरफ से दस प्लस राइट से वैल्यू कितनी है बीस। विद्वान लोगों अब आप ही देखो कि क्या बीस में से तीस माइनस हो जाएगा क्या, ये तो माइनस नहीं हो रहा। तो सर ये बात क्या हो गई? तो ऐसी कभी भी कंडीशन आ जाए जब आपकी कुल व्यक्तियों की संख्या छोटी रह जाए और बाएं प्लस दाएं की लेफ्ट या राइट, लेफ्ट या राइट की ऊपर नीचे हो सकता है, शुरू अंत हो सकता है, आगे पीछे हो सकता है, इसको आप मैनेज कर लेंगे जो कि मैंने आपको पार्ट फर्स्ट में पढ़ाया था। तो ये अगर ऐसी कंडीशन आ जाए कि जब आपकी बीस में से तीस माइनस नहीं हो रहा, तो ऐसी कंडीशन जो होती है वो आपकी किसकी होती है, क्रॉस सीटिंग की। ये क्रॉस सीटिंग क्या लफड़ा है सर बताओ तो सर, ओवरलैप मतलब कैसे? अब भाई मेरे सीधी सी बात यह है कि ए नाम का व्यक्ति जो है वो कितने नंबर पे बैठा हुआ है, दस नंबर पे, यानी कि ए नाम का आदमी दस नंबर पे यहाँ पर बाईं तरफ से बैठा हुआ है, और बी नाम का व्यक्ति जो है वो दाईं तरफ से जो है वो आपका यहाँ पर बैठा हुआ है, और ये कितने नंबर पे है, दाईं तरफ से बीस, और टोटल लोग भी कितने हैं बीस। और अगर ऐसी कंडीशन अगर आपकी हो और बीच में इन दोनों के मिड पर्सन निकालने हो, तो जितनी व्यक्तियों की संख्या ज़्यादा गई है, बीस में से तीस घटते नहीं है, बट कितना ज़्यादा गया है, कितना ज़्यादा गया है विद्वान लोगों, वो गया है आपका दस, और जितना भी ज़्यादा जाता है उसमें से हमेशा कम कर देना आप दो, आंसर कितना हो जाएगा आपका आठ हो जाएगा। ये सर ये दो माइनस क्यों किए, तो सीधी सी बात है विद्वान लोगों, अगर आप ए को इस साइड से गिनोगे कितने दस नंबर पे, तो क्या बी को पहले काउंट करोगे, बी और इसके बीच में बैठे होंगे सबको काउंट करते हुए दस नंबर पे पहुंचोगे। और अगर आप बी को इस साइड से काउंट करोगे बीसवें स्थान पर, तो ए बीच में आएगा, एक बार तो पहले 10 नंबर पे काउंट हो गया और दोबारा बी को काउंट करेंगे तब काउंट हो जाएगा, और ये बी लास्ट में काउंट हो जाएगा। तो ये दोनों आदमी एक एक बार एक्स्ट्रा काउंट हुए इसलिए ये माइनस हुए हैं। तो अगर ऐसी कंडीशन क्रॉस सेटिंग की बनती है तो लास्ट में जितना ज़्यादा जाता है उसमें से कितना घटा देना है, उसमें से दो घटा देना, आंसर आ जाएगा। अब इसको क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं विद्वान लोगों। क्या दिया गया है क्वेश्चन कि एक पंक्ति में कुल कितने लोग हैं, 50 लोग हैं। 50 लोग हैं तो क्या हुआ, होना कुछ नहीं है। ए नाम का आदमी जो है वो बाईं तरफ से कितने नंबर पे है भाई विद्वान लोगों, वो आपका दिया गया है 16 नंबर पे, और ए नाम का व्यक्ति 16 नंबर पे और बी दाएं से 19वें नंबर पे। मध्य में कितने लोग हैं ये आपको पूछा है, और मध्य में व्यक्ति जो है वो कैसे निकालते हैं मिड पर्सन भाई, कुल माइनस बायां प्लस दायां, अगर इतना कर देंगे तो आपका काम समाप्त हो जाएगा और एग्जामिनर का काम हो जाएगा चालू। वो क्या हो जाएगा भैया, नंबर देने का। कुल लोग कितने हैं 50 माइनस ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे, 16 नंबर पे, और बी दाईं तरफ से आपका कितना है 19 नंबर पे। 50 माइनस 16 और 19 कितने हो गए भैया 35, बचे कितने आपके 15। दिखाई दे रहा है, option C will be the correct answer. इतना सा इजी है यार, है ना। बस एक फॉर्मूला याद रखा और आराम के साथ में हमने क्वेश्चन जो है वो कर दिया। इसी फॉर्मूले को हम आगे वाले क्वेश्चन में लगाते हैं। क्या दिया गया है कि एक पंक्ति में इस बार लोग कितने हैं, 40 लोग दिए गए हैं, और ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे है, 10 नंबर पे, और बी दाईं तरफ से 20 नंबर पे। उनके बीच में कितने लोग आराम के साथ में ये कर पाएंगे। कुल लोग हैं आपके 40, ए बाईं तरफ से 10, बी दाईं तरफ से 20, उन, उनके बीच में निकालने हैं। मध्य में व्यक्तियों की संख्या अगर आपको निकालनी हो विद्वान लोगों, हमने सीखा है कुल माइनस बायां प्लस दायां, यही तो आपका फॉर्मूला है। बस ये आप बना दो और काम खत्म करो। कुल आपके कितने दिए गए हैं, 40 लोग दिए गए हैं, 40 रख दिया, माइनस बाईं तरफ से वैल्यू, बाईं तरफ से कितनी दी गई है, 10 दी गई है, तो बाईं तरफ से हमने रखा 10 प्लस दाईं तरफ से बी दाईं तरफ से कितना है 20 नंबर, तो 40 में से आपको माइनस कितना करना पड़ेगा, 10 प्लस 20 कितना 30, तो आंसर कितना हो जाएगा 10, और 10 आपका ऑप्शन किस में है, बी के अंदर है, यही अपना आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन है वो आराम के साथ में कर पाएंगे मिड पर्सन के। एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं हम कि मिड पर्सन में, क्योंकि मैंने बताया था कि कई बार घटेगा नहीं, ज़्यादा जब हो जाएगा, और ऐसा ही क्वेश्चन आपको दिया गया है। एक व्यक्ति और एक पंक्ति या दो व्यक्ति, ये सब आपको पता होना चाहिए कि कितने व्यक्ति दिए गए और कितने नहीं दिए गए हैं, है ना। एक पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या आपको कितनी दी गई है, 20 दी गई है, और ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे, 16 पे, और बी दाईं तरफ से 16 पे, मध्य में तो लोग निकालने ही है।
और अगर मिड पर्सन अगर आपको निकालने हैं विद्वान लोगों तो कुल माइनस बायां प्लस दायां आपको करना होता है। वही वाला फॉर्मूला मैं तीसरी बार लिख रहा हूं, इसका मतलब तो आपको याद हो ही गया होगा। कुल व्यक्तियों की संख्या आपको दी गई है विद्वान लोगों 20, तो 20 माइनस बायां, और बाईं तरफ से वैल्यू आपको कितनी दी गई है 16, तो बाईं तरफ से वैल्यू लिख देंगे 16 प्लस दाईं तरफ से वैल्यू भी 16। अरे वाह, लेकिन 20 में से क्या 16 प्लस 16 कितने होते हैं, 32 घट जाएंगे क्या? नहीं सर, 32 तो माइनस नहीं होगा। इसका मतलब ये ओवरलैप की कंडीशन है, एक दूसरे को क्रॉस करके बैठे हुए हैं। तो जितना ज्यादा जाता है, कितना ज्यादा गया है यहां पर 12 ज्यादा गया, उसमें से कितना माइनस करना है, हमेशा 2 माइनस करना है। 12 में से 2 घटाया 10, ऑप्शन बी, काम खत्म। तो ये हमारा था पार्ट नंबर जो सेकंड का थर्ड आपका जो टाइप है, या पूरे टॉपिक के बारे में आप कह सकते हो, थर्ड टाइप जो है वो हमने पढ़ लिया। अब हम बढ़ेंगे चौथे टाइप की तरफ। और मैं विद्वान लोगों आपको मैं बार बार कहता रहता हूँ, भैया क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए हैं, कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया, प्रैक्टिस की जिम्मेदारी आपकी है, ठीक है ना। क्योंकि ये मेहनत ना दोनों साइड हो रही है विद्वान लोगों, इधर से भी तो आ, आ रहा है इतना कि मैं चाहता हूं कि क्वेश्चन आप गलत करें ही नहीं, एक भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करें। और वो कब होगा, जब आप भी अपना 100% देंगे। यकीन करिए मेरी तरफ से आपको 100% मिल रहा है। जो चीज़ आपके एग्जाम में बन सकती है वो सारी आपको बताई जा रही है। इससे बाहर तो एग्जाम में पेपर आएगा ही नहीं, निश्चिंत रहिए। चलिए नेक्स्ट आप बढ़ते हैं। और जब आपको मिड पर्सन यानी कि मध्य की संख्या अगर आपको दी गई हो, देखो ये क्या कह रहा है भाई, कुल संख्या अपने को निकालनी है जब आपको मध्य में बैठे व्यक्तियों की संख्या आपको दी गई हो, तब हम कुल संख्या कैसे निकालेंगे। तो विद्वान लोगों यहां पर कुछ चीजें आपको सीखनी पड़ेंगी। पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देता हूं और उसके बाद में हम इस पर जो बेस क्वेश्चन होंगे वो हम करेंगे कि मध्य की संख्या किस तरीके से हम निकाल सकते हैं। देखिए सबसे पहले आपके पास में क्या दिया गया है कि एक पंक्ति है, और अगर एक पंक्ति है तो उसमें कुछ लोग भी होंगे। तो इस पंक्ति में ए नाम का व्यक्ति जो है वो बाईं तरफ से आपका 10वें स्थान पर बैठा हुआ है, और बी नाम का आदमी जो है विद्वान लोगों वो दाईं तरफ से आपका 15 नंबर पे बैठा हुआ है। और इन दोनों के बीच में ए तथा बी के मध्य यहां पर जो है विद्वान लोगों तीन लोग बैठे हुए हैं। तो आपको ध्यान रखना, जब कभी भी, बहुत फैक्चुअल बात बता रहा हूं, बहुत आराम के साथ में ये आपको समझ आ जाएगी कि ए और बी के बीच में अगर तीन व्यक्तियों की संख्या अगर आपको दी गई है और वहां पर अगर आपको कुल पूछा है, तो एक चीज तो आप ये समझ जाना विद्वान लोगों कि कुल जब भी निकलेगा तो आंसर कितने आएंगे आपके, दो आएंगे। कौन कौन से? एक तो आएगा आपका अधिकतम कुल यानी कि मैक्सिमम टोटल, एक तो आएगा अधिकतम और दूसरा कितना आएगा न्यूनतम। सर ये अधिकतम और न्यूनतम क्यों आएगा, इसके बारे में सुनो और इसके लिए आप इस लाइन को बहुत अच्छे तरीके से समझ लो। इसमें आपका क्या दिया गया है, ए और बी के मध्य तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं। आपको सिर्फ इतना पता है कि ए और बी के मध्य तीन लोग बैठे हुए हैं। तो ये विद्वान लोगों इस लाइन के मतलब दो हो सकते हैं कि ए यहाँ पर बैठा हुआ है और इसके बाद में कितने बीच में कितने लोग बैठे हुए हैं, तीन, और बाद में बैठा हुआ है बी। तो ए और बी के बीच में कितने व्यक्तियों की संख्या हो गई, तीन व्यक्तियों की संख्या हो गई। लेकिन आपको ए और बी की स्थिति तो नहीं पता ना। ये बात भी तो हो सकती है कि यहाँ पर भी तो ए और बी के बीच में तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं, बात तो एक ही है, यहाँ पर ए और बी के बीच में तीन, यहाँ पे भी ए और बी के बीच में तीन। तो हम यहाँ पर जो है जब दो आपको ऐसा दिया गया हो कि दो व्यक्तियों के बीच में कुछ लोग बैठे हुए हैं, यहाँ पर दिए गए हैं तीन लोग, तो वहां पर जो है कुल जो है वो आपका दो प्रकार का आएगा, तो अधिकतम कुल और न्यूनतम कुल, ये वाला। तो सबसे पहले हम क्या बात करते हैं, अधिकतम कुल के बारे में बात कर लेते हैं। I hope कि ये वाली चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अधिकतम कुल कैसे निकालते हैं इसके बारे में आप समझ जाइए कि देखिए सबसे पहले अपने को डायग्राम बनाना है। ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे दिया गया है, दस नंबर पे। ए नाम का आदमी यहाँ पर बैठा हुआ है बाईं तरफ से दस नंबर पे, और बी नाम का आदमी दाईं तरफ से आपका कितने नंबर पे बैठा हुआ है, पंद्रह नंबर पे बैठा हुआ है, और इनके बीच में कितने लोग हैं आपके, तीन लोग हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो कुल निकालेंगे। अधिकतम कुल में क्या होगा कि दोनों व्यक्ति दूर दूर बैठे होंगे, बीच में कुछ जो आपको दिए गए वो लोग बैठे होंगे। और अधिकतम कुल निकालना, यहाँ दस है, बीच में तीन, तेरह, तेरह और पंद्रह कितने हो जाएंगे, और यही अपना आंसर हो जाएगा। तो तेरह और पंद्रह कितने हो गए, अट्ठाईस हो गए, ये अपना आंसर हो जाएगा। तो अधिकतम कुल निकालने का फॉर्मूला आप देख लीजिएगा। अधिकतम कुल टी मैक्सिमम अगर आपको निकालना हो तो आप क्या करेंगे, लेफ्ट को जोड़ेंगे, राइट को जोड़ेंगे, प्लस आपको जो मिड पर्सन यानी कि मध्य की संख्या आपको दी गई है वो जोड़ देंगे, तो आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। तो left plus right plus mid जो है वो यहाँ पर ऐड करने हैं। तो लेफ्ट से वैल्यू आपकी कितनी है, दस है, राइट से वैल्यू आपकी कितनी है, पंद्रह है, और मिड पर्सन आपको दिए गए वो आपके कितने हैं, तीन है। तो दस, पंद्रह, पच्चीस और तीन कितने हो जाएंगे, अट्ठाईस, और यही अपना आंसर आ जाएगा। और अगर यही वाली इस वाले क्वेश्चन में अगर आपको न्यूनतम कुल पूछे, न्यूनतम कुल पूछे तो आपको क्या करना है, टी मिनिमम निकालने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले लेफ्ट जोड़ना है, फिर जोड़ना है आपको राइट। लेकिन मिनिमम के लिए आपका माइनस मिड रहेगा, यानी कि मध्य में बैठे हुए लोग, और उसमें से कितना घटाना पड़ेगा आपको, माइनस टू है वो घटाना पड़ेगा। ये वाला फॉर्मूला आपको याद में रखना है। देखिए ये कब होगा, जब आपका ए और बी जो है वो एक दूसरे को इंटरचेंज करके बैठ जाएंगे, ठीक है। तो लेफ्ट से वैल्यू जो है वो आपकी कितनी दी गई है, दस दी गई है, और राइट से वैल्यू दूसरे आदमी की कितनी है, पंद्रह नंबर पे है दाईं तरफ से। मिड में बैठे हुए कितने लोग हैं वो घटेंगे आपके, ये कितने हैं, तीन है, और माइनस कितने हो गए, दो। प्लस वाले जोड़ो आप, दस और पंद्रह कितने हो गए, पच्चीस हो गए, पच्चीस माइनस माइनस तीन और माइनस दो, तो माइनस के पाँच हो गए, पच्चीस में से पाँच अगर आप घटा दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, बीस। तो एक आंसर आ सकता है ट्वेंटी आ सकता है, और दूसरा क्या आ सकता है, ट्वेंटी एट आ सकता है। सर एक चीज़ तो आप हमें बताओ कि हमें आपके द्वारा बताई गई बात में टी मैक्सिमम भी समझ आ गया, हम ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे, और टी मिनिमम भी हमें समझ आ गया कि ये वाला फॉर्मूला निकाल देंगे, न्यूनतम निकालना होगा। लेकिन सर उसने पूछा कि कुल व्यक्तियों की संख्या, उसने ये कहा ही नहीं कि मुझे अधिकतम कुल चाहिए न्यूनतम कुल चाहिए, ठीक है ना। तो इस कंडीशन में हमारे पास में आंसर कितने कितने आए हैं, अट्ठाईस और बीस, इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाकी सारी चीज़ें जो है वो एक बार मैं इसको मिटा रहा हूँ, ये चीज़ें तो समझ आई गई होंगी आपको, तो ये लीजिए। अब आपको इसके बीच बाद में आपको कहा कि भैया कुल व्यक्तियों की संख्या है वो आप पे बताओ। अभी हमने निकाला मैक्सिमम जो निकाला वो कितने व्यक्ति निकाले हमने, अट्ठाईस निकाले, और मिनिमम जो निकाले वो हमने निकाले कितने विद्वान लोगों, बीस। और हमें लेकिन पूछ लिया कि कुल व्यक्तियों की संख्या जो है वो आप बताओ, और हमारे पास में एग्जाम में ऑप्शन तो आते ही हैं, तो हमारे एग्जाम में भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन है कि ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बीस दिया पहले, अट्ठाईस दिया, इसके बाद बत्तीस दिया और छत्तीस दिया। ये अगर चार ही ऑप्शन अगर आपको दिए गए हैं और कुल आपको पूछा है तो इस कंडीशन में आपको किस पे टिक करना पड़ेगा, अट्ठाईस पे टिक करना पड़ेगा, अधिकतम मान लेना अगर नहीं पूछा है तो। लेकिन ऑप्शन ये चार ऐसे ही होने चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं होना चाहिए उसमें और कुछ। मान लो ऐसा ऑप्शन आ जाए, बीस हो गया, अट्ठाईस हो गया, इसके अलावा सी वाला ऑप्शन या तो बीस या आपका अट्ठाईस और पंद्रह, इस कंडीशन में आपको किसको टिक करना है, सी को टिक करना है, क्योंकि बीस या अट्ठाईस दोनों हो सकते हैं। यहाँ पर आइदर और का कुछ ऐसा ऑप्शन नहीं था तो हमें मजबूरी में अट्ठाईस को टिक करना पड़ा।
लेकिन ऐसा अगर दिया गया हो 20, 28, 32 और लास्ट वाला जो है वो दिया गया है सी एंड डी, यानी कि can not be determine, तो ऑप्शन डी है वो टिक करोगे। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर अपने को सी एंड डी इसलिए चूज करना पड़ेगा क्योंकि हम कंफर्म नहीं है कि 20 आएगा कि 28, क्योंकि पूछा ही कुल है टोटल। लेकिन अगर आपसे अधिकतम पूछ ले कि भैया अधिकतम कुल बताओ, अधिकतम कुल के लिए फॉर्मूला लगाओ left plus right plus mid, तो आंसर कितना इस टाइम कितना करना है 28, और अगर मिनिमम पूछा है आपको न्यूनतम तो 20 आंसर करना है। ये सारे पांच टाइप के ऑप्शन भी आपको समझ आ गए होंगे और इन सब का यूज हमें क्वेश्चंस में करना है। तो पहला क्वेश्चन हमारे पार्ट नंबर चार का क्या कहता है विद्वान लोगों, देखो, जिसमें आपको दिया गया है कि एक पंक्ति में ए बाएं से तेरहवें स्थान पर है और बी दाएं से कितने नंबर पे है, उन्नीसवें स्थान के ऊपर है। और यदि उनके मध्य आपके कितने लोग बैठे हुए हैं, तीन लोग बैठे हुए हैं, तो अधिकतम कुल व्यक्तियों की संख्या, अधिकतम कुल व्यक्तियों की संख्या यानी कि टी मैक्सिमम आपको निकालना है। तो क्या करना है विद्वान लोगों, क्या फॉर्मूला है, लेफ्ट जोड़ो राइट जोड़ो और मध्य में बैठे हुए लोग यानी कि मिड पर्सन अगर आप जोड़ देंगे तो आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। तो लेफ्ट से वैल्यू आपकी कितनी है, तेरह है, और राइट से वैल्यू आपकी कितनी है, राइट से वैल्यू कितनी है, उन्नीसवें स्थान पर है, ठीक है ना। तो उन्नीसवें स्थान पर और मिड में कितने लोग बैठे हुए हैं, तीन, तो उन्नीस और तेरह आपके हो जाएंगे बत्तीस और तीन कितने हो गए पैंतीस, सबको ऐड कर दिया थर्टी फाइव और यही अपना आंसर हो जाएगा क्योंकि हमें पूछ लिया इसने अधिकतम कुल व्यक्तियों की संख्या। अगर कुल व्यक्तियों की संख्या भी पूछता तो भी अपने को आंसर थर्टी फाइव ही करना था क्योंकि ऑप्शन अपने पास में चार ऐसे कैसे हैं। समझ में आ गई होगी ये बात। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है कि एक पंक्ति है और एक पंक्ति में ए नाम का आदमी बाएं से तेरहवें स्थान के ऊपर है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन मतलब वही है आपका, पंक्ति में ए जो है वो बाईं तरफ से तेरहवां और बी दाईं तरफ से उन्नीसवां, मध्य में बैठे हुए तीन लोग, लेकिन आपको क्या निकालना है, न्यूनतम कुल व्यक्तियों की संख्या, ये अपने को फाइंड आउट करनी है। तो टी मिनिमम अगर आपको विद्वान लोगों कभी निकालना हो, टी मिनिमम आपका कैसे निकालते हैं, लेफ्ट और राइट आप जोड़ेंगे, उसमें से क्या घटेंगे, मिड पर्सन जो मध्य में व्यक्तियों की संख्या वो आपको दी गई है वो घटेगा, और उसमें से कितना घटाना है, दो घटाना है। तो लेफ्ट से व्यक्तियों की संख्या आपकी कितनी है, ए वाले व्यक्ति की, तो वो है तेरह, और बी नाम का आदमी उसकी राइट से वैल्यू कितनी है, उन्नीस, माइनस तीन करने पड़ेंगे क्योंकि मिड में बैठे हुए पर्सन, माइनस दो कर दीजिए, उन्नीस और तेरह आपके कितने हो जाएंगे बत्तीस, बत्तीस में से माइनस तीन माइनस दो माइनस के पाँच, बत्तीस में से पाँच अगर आप घटा दोगे तो कितना आंसर आ जाएगा, 27 और 27 हमारा किस में दिया गया है, ऑप्शन सी के अंदर। और इस तरीके से क्वेश्चन आप कर सकते हैं आराम के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, और हमारा इस तरीके के ऊपर हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है वो आपका दिया है। देखिए इसमें आपका क्या कहा गया है कि ए जो है वो बाईं तरफ से कितने नंबर पे है, 20वें स्थान के ऊपर। और अगर ए बाएं से 20वें स्थान के ऊपर है विद्वान लोगों, और बी आपका दाईं तरफ से कितना है, 30वें स्थान पे, उनके बीच में कितने लोग हैं, 5। और कुल व्यक्तियों की संख्या जो है वो आपको बतानी है। कुल व्यक्तियों की संख्या मध्य में बैठे हुए सी एन डी सीधा ऑप्शन टिक कर दो आप। सर आपने इतना जल्दी क्यों टिक कर दिया? देखिए विद्वान लोगों, ये प्रैक्टिस का खेल है और ये बार बार चीज़ों को करने का खेल है, ठीक है ना। ए बाईं तरफ से कितने नंबर पे है, 20वें स्थान के ऊपर, ठीक है। और इसके बाद में दाईं तरफ से, अब क्या पूछा, बीच में 5 और कुल व्यक्तियों की संख्या। अब कुल व्यक्तियों की संख्या पूछा है तो अपने को क्या निकालने पड़ेंगे, दोनों कुल निकालने पड़ेंगे, क्योंकि मैक्सिमम टोटल और मिनिमम टोटल, ठीक है ना। तो मैक्सिमम टोटल आपका क्या निकलता है, टी मैक्सिमम कैसे निकालोगे आप, left plus right plus mid में बैठे हुए पर्सन। तो लेफ्ट से वैल्यू आपको कितनी दी गई है, ए की बाईं तरफ से 20वां स्थान है, दाईं तरफ से आपका कितना है 30वां, और मिड में बैठे हुए 5। तो आपका 20 30 50 और 5 कितने हो जाएंगे, 55। तो अब आपको 55 दिख रहा होगा, आप 55 पे टिक नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि अपने पास में सी एन डी भी आपका दिया गया है कि हम निर्धारित नहीं कर सकते भाई साहब। क्यों? क्योंकि टी मिनिमम आपका क्या आएगा, left plus right minus mid minus two. तो लेफ्ट से वैल्यू आपकी कितनी है 20, राइट से वैल्यू है 30, माइनस मिड कितना 5 माइनस 2, 20 और 30 आपके हो जाएंगे 50, 50 में से 7 घटा दो आप तो आपके कितने बनेंगे 43। तो आंसर 43 भी आ सकता है और 55 भी आ सकता है, दोनों ऑप्शन में है, लेकिन हम टिक नहीं कर पाएंगे क्योंकि सी एन डी की जगह मान लो यहाँ पर इसकी जगह 48 होता तो हम 55 को टिक कर देते, क्योंकि उस कंडीशन में हम मैक्सिमम को प्रायोरिटी दे देते हैं। लेकिन यहाँ पर सी एन डी आपका है तो आंसर क्या रहेगा अपना, ऑप्शन डी रहेगा। I hope ये मध्य की संख्या अगर दी गई हो तो कुल व्यक्तियों की संख्या किस तरीके से ज्ञात करते हैं ये आपको बहुत अच्छे से पता लग गया होगा। और इस हमारे वीडियो के लास्ट टाइप के बारे में हम बात करते हैं, आगे भी हम इससे आगे आने वाले पार्ट में और बढ़िया क्वेश्चन करेंगे विद्वान लोगों। और उसको सीखने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें आपको बताता हूँ, क्योंकि एक क्वेश्चन ही मैं आपसे करवा देता हूँ कि ए नाम का व्यक्ति, ठीक है, हम ए और बी से ही हमने पूरा टॉपिक कर लिया है। ए जो है वो आपका बाईं तरफ से, ठीक है जी विद्वान लोगों, और ए नाम का व्यक्ति जो है वो बाईं तरफ से आपका जो है वो 41 नंबर पे है, और बी जो है दाईं तरफ से वो आपका 18 नंबर पे है। और मैं कहता हूं कि इस पंक्ति में, इस पंक्ति में न्यूनतम कितने लोग बैठ सकते हैं, न्यूनतम कितने लोग जो हैं वो बैठ सकते हैं, ये आपके सामने क्वेश्चन है। अब आप सोच रहे होंगे सर ये कैसा क्वेश्चन हुआ कि लेफ्ट और राइट से वैल्यू आपको दे दी है, बस इसके अलावा आपको पूछ रहा है कि न्यूनतम कुल कितने व्यक्ति बैठ सकते हैं। लेकिन विद्वान लोगों यहाँ पर तो पॉसिबिलिटी तो पूछी है और हमें क्या कहा है कि न्यूनतम कितने बैठ पाएंगे भैया ये बता दो, न्यूनतम कम से कम, उससे ज़्यादा हो सकते हैं बट न्यूनतम कम से कम बताना है। और अगर आपको केवल इतना ही दिया गया हो, बाईं तरफ से वैल्यू दाईं तरफ से वैल्यू और न्यूनतम कुल पूछ रहा है, जैसे ये न्यूनतम कुल के लिए एक चीज़ तो आप समझ जाओ कि दोनों का क्रॉस होके बैठना, ओवरलैप होके बैठना बहुत ज़रूरी है, तभी तो न्यूनतम बनेगा आपका। तो ए जो है वो बाईं तरफ से कितना हो गया इकतालीस नंबर यहाँ पर, और बी नाम का आदमी जो है वो इधर बैठेगा, एक दूसरे को देखिए क्रॉस करके बैठ गए ना, और बी दाईं तरफ से कितना हो जाएगा अठारहवां। अगर न्यूनतम कुल कभी अगर आपको निकालना हो न्यूनतम कुल, तो आप क्या करें कि न्यूनतम कुल निकालने के लिए जो बड़ी वाली वैल्यू है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना है 41, बिगर वैल्यू, क्योंकि देखिए भैया न्यूनतम 41 तो बिठाने ही पड़ेंगे क्योंकि ए का नंबर कितना है, ठीक है ना, और ए का नंबर जो है वो आपका 41 तो है ही है। तो टोटल अगर न्यूनतम निकालना है तो कम से कम 41 लोग तो चाहिए ही चाहिए, 41 में तो 15-18 बिठा ही देंगे अपन। तो इसका मतलब न्यूनतम कुल निकालना हो, bigger value will be the right answer, है ना, जो बड़ी वाली संख्या वो राइट आंसर। क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या दिया गया। तो विद्वान लोगों क्वेश्चन में आपका क्या दिया गया कि एक पंक्ति में ए बाएं से कितने स्थान पर है, इकतालीसवें स्थान पर है, और बी दाएं से कितने नंबर पे, बीसवें स्थान पर, और इस पंक्ति में न्यूनतम कितने लोग हैं वो आपके बैठ सकते हैं। बस इतना ही तो बताना है। एक पंक्ति में बायां और दायां दिया गया और न्यूनतम कुल पूछा है, इसके अलावा तो कोई वैल्यू नहीं है। मैंने क्या बताया, जो बड़ी वाली वैल्यू है ना वही आंसर है अपना। दोनों में से इकतालीस और बीस में से बड़ा कौन सा भैया, इकतालीस। इकतालीस कहाँ, ऑप्शन सी के अंदर उड़ा दिया, हो गया ना कमाल। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हैं भाई, हमारे साथ ऐसे जुड़े रहेंगे ना, मजे आ जाएंगे आपको। तो इस तरीके से आप जो है वो न्यूनतम कुल के क्वेश्चन हैं वो आप आराम के साथ में फाइंड आउट कर सकते हैं। लेकिन विद्वान लोगों इससे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चन जो है वो हम आने वाली क्लास में करेंगे Ranking Order की। इसमें बहुत बेहतरीन तरीके के कॉन्सेप्ट बनते हैं और इससे जुड़े हुए जुड़े हुए जो कितने कई प्रकार के आपके जो क्वेश्चन हैं वो भी हम करेंगे। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है, बस जुड़े रहिएगा इस परिवार के साथ में। हम बहुत अच्छा करने वाले हैं एग्जाम के हिसाब से। क्वेश्चन पेपर की जिम्मेदारी मुझ पे छोड़ दीजिए, बस आप प्रैक्टिस पे ध्यान दीजिए। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।